अमेठी जिले में चार विधानसभा सीटें हैं और एक सीट Gauriganj पर Samajwadi Party का दबदबा और कब्जा दोनों है। हमारे साथ हैं Rakesh Pratap Singh, विधायक हैं। इस बार जीत का कितना भरोसा और किस आधार पर?
हंड्रेड परसेंट जीतेंगे। और मैं ये कह सकता हूँ कि जब Samajwadi Party की आंधी चली थी तो Gauriganj ने 503 वोट से जिता के भेजा था। जब मोदी जी का तूफान चला तो इसी Gauriganj की जनता ने लगभग साढ़े छब्बीस हजार से जिता के उत्तर प्रदेश की विधानसभा में भेजने का काम किया। लगातार जनता के बीच में रहता हूँ, लगातार जनता के दुख दर्द में शामिल रहता हूँ, उनके शादी ब्याह में शामिल रहता हूँ और अन्याय, अत्याचार के, भ्रष्टाचार, पापाचार के खिलाफ हमेशा सड़क से लेके सदन तक, अधिकारी से लेके मंत्री तक लड़ता रहता हूँ। इसलिए जनता के, जनता हम पे भरोसा करती है, हम जनता पे भरोसा करते हैं।
राकेश जी, इस बार वो कौन से तीन मुद्दे होंगे जिसमें भाजपा या कांग्रेस के खिलाफ आप जाएंगे, क्योंकि अमेठी तो कांग्रेस का गढ़ माना जाता रहा है।
ये कांग्रेस का तो कुछ बचा नहीं है, ना अमेठी में बचा है ना रायबरेली में बचा है। रहा तीन मुद्दों की बात, तो पहला मुद्दा है कि लोकतंत्र और लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं को बरकरार रखने में इस सरकार, ये सरकार पूरी तरह से विफल रही। दूसरा ये रहा कि अपने नेताओं से, अपने कार्यकर्ताओं से जायज काम भी अधिकारियों से, पुलिस से, प्रशासन से, जिससे होता है जनता का काम, थाना, तहसील, ब्लॉक, उससे जायज काम भी नहीं करवा पाए हैं। इनके नेता और कार्यकर्ता और इनके कार्यकर्ता उनसे बहुत दुखी हैं कि उनका जायज काम नहीं हुआ। तीसरा मुद्दा है कि थाना, तहसील और ब्लॉक, जहां जनता के छोटे-छोटे काम होते हैं, सिपाही से होते हैं, लेखपाल से होते हैं, कानून गो से होते हैं, हल्के के दरोगा से होते हैं, वहां बुरी तरह से भ्रष्टाचार रहा। चौराहों पे जनता की जेब से पैसे लूटे गए और उसको रोकने में सरकार विफल रही।
सरकार की विफलता तो गिना दी, लेकिन आप पर आरोप लगते रहे हैं हमेशा धर्म में के नाम पर पक्षपात करने के या फिर मुसलमान समुदाय के लिए जो Bjp के आरोप रहते हैं, कैसे देखते हैं इन आरोपों को?
देखिए, यही जनता गुमराह हो गई थी। ईद बकरीद की बात होती रही, होली दिवाली की बात होती रही, कब्रिस्तान और शमशान की बात होती रही। मैं आपको बताता हूं कि मेरी विधानसभा है, यहाँ अगर 10 कब्रिस्तान की बाउंड्रियां बनी है तो 25-26 शमशान बने हैं, जहां 25 लाख रुपए ग्राम प्रधानों के खाते में डाल के शमशान बनाने का काम किया गया है। यहाँ बिजली 18 घंटे समाजवादी सरकार में मिली तो सबको मिली। यहाँ ईद और बकरीद का कोई मतभेद नहीं है, लेकिन अब वो सरकार है, बड़े लोग हैं, दिल्ली से आए, बड़े-बड़े मंच लगे, हमारे उत्तर प्रदेश की जनता गुमराह हो गई। जनता अब समझ गई है कि कहीं कुछ नहीं है। और मैं दो शब्दों में अगर आपको कहूँ तो हम राम हमारे आधार आराध्य हैं, राम हमारे इष्ट हैं। हम राम के नाम का राम को पूजते हैं और राम का सम्मान करते हैं, और ये भारतीय जनता पार्टी के लोग राम के नाम का व्यापार करते हैं।
ऐसा क्यों है कि अब Samajwadi Party के नेताओं को मंदिर मंदिर जाने की जरूरत पड़ रही है? Bjp कहती है कि अब मंदिर की याद आ रही है।
नहीं, मंदिर हम लोग हमेशा गए हैं। मैं स्वयं अपनी बात करूं तो मैं द्वादश ज्योतिर्लिंग का दो तीन बार दर्शन कर चुका हूं। इक्यावन शक्तिपीठों में से लगभग छत्तीस सैंतीस शक्तिपीठों का दर्शन कर चुका हूं। और अमरनाथ धाम जहां हर कोई नहीं पहुंचता वहां तक भी जा चुका हूं। तो मैं ये कहने की बातें हैं, अब ये दिखाया जा रहा है फिर से भटकाने के लिए। अगर हम या हमारे नेता, हमारी पार्टी के वरिष्ठ नेता मंदिर जा रहे हैं तो उसको दिखा के भटकाने का काम किया जा रहा है। पहले दिखाया नहीं जाता था, तो अब ये वो उनकी, उनका ये मैनेजमेंट है, उस मैनेजमेंट को होगा, लेकिन जनता कहीं गुमराह होने वाली नहीं है, एक तरफा। और मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूं कि इस जनपद में चार फीटें हैं विधानसभा की, लोकसभा में जो अमेठी लोकसभा है उसमें पांच फीटें हैं। पांचों फीट Samajwadi Party जीत के उत्तर प्रदेश की विधानसभा में जाएगी और पूरी मेहनत करके जिताने का काम भी करूंगा।
आखिरी सवाल, दशकों तक कांग्रेस का राज रहा और हाल ही में यहाँ पर लोकसभा से Bjp सांसद हैं, कोई अंतर?
नहीं, कोई अंतर नहीं है। अमेठी जैफे का तैफा रह गया। और <clears throat> मैं ये कहूँ कि हार का जो कारण रहा वो उसमें कांग्रेस स्वयं दोषी है। राहुल जी जनता से नहीं कनेक्ट हो पाए, लेकिन जनता को कुछ मिला भी नहीं उसके बाद।
ये बात सच है कि जनता हमेशा अमेठी की ये देखती रही है कि बड़े-बड़े कद्दावर नेता आए, लेकिन बड़े-बड़े वादे कर कर चले गए और छोटे-छोटे लोग पीछे ही रह गए। कैमरा पर्सन सूरज पांडे के साथ मनोज्ञा लोईवाल, अमेठी, ABP News.
ABP News आपको रखे आगे।